सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज शाम पाँच बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको अवगत कराना चाहेंगे, इस वीडियो में आपको कई जानकारियाँ देखने को मिलेंगी। सबसे पहले बात करते हैं आंगनबाड़ी बहनों की और कोटेदारों की, जहां पर एक ये आर्टिकल प्रकाशित किया गया है कि आंगनबाड़ी का जो अनाज है वो कोटेदार नहीं दे रहे हैं और ऐसी समस्याएं ज़्यादातर आंगनबाड़ी बहनों को उनके वहां देखने को मिलती हैं कि जहां पर कोटेदारों की मनमानी दिखती है। जैसे आंगनबाड़ी सेंटर के लिए जो भी चावल आता है तो वो राशन कोटेदार उसको अपना राशन समझ करके देना ही नहीं चाहते। कल्ली का ये मामला है, आंगनबाड़ी केंद्र पर खाद्यान्न महीनों से जो है कोटेदार नहीं दे रहे हैं। शिकायत आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और मुख्य सेविका ने संबंधित अधिकारियों को दी है, यानी इस मामले की शिकायत सुपरवाइजर भी जो है ऊपर कर रही हैं। तो आप समझ लीजिएगा कि आंगनबाड़ी सुपरवाइजर की बात तक कोटेदार जो है गांव के नहीं मान रहे हैं। तो कहीं ना कहीं कई कई महीनों से खाद्यान्न लटका पड़ा है। शिकायत के बाद देखना होगा कि आखिर प्रशासन जो भी नियम बनाए गए हैं जिनके लिए ये राशन आ रहा है उसमें हो रही देरी के चलते आखिर कोटेदारों पर क्या उनकी जवाबदेही तय करते हैं। मामला गोंदला मऊ क्षेत्र के कई ग्राम पंचायतों से जुड़ा हुआ है, तो कोई एक आंगनबाड़ी का अकेले का नहीं है। ये मामला कहीं ना कहीं जो है राशन हड़पने से लेकर के जुड़ा हुआ है, जो कि कोटेदार रिसीव नहीं करवा रहे। लिखा गया है मामला गोंदला मऊ क्षेत्र के कई ग्राम पंचायतों से जुड़ा है और कई महीनों से समस्या बनी हुई है, यानी एक ही महीने का ये आलम नहीं है, कई महीनों से राशन नहीं पहुंचाया जा रहा। शिकायत पर अभी किसी तरह की कार्रवाई भी नहीं हुई है, यानी बहनों ने इस मामले में शिकायत भी की, शासन प्रशासन को अवगत भी कराया, बावजूद इन चीजों के ऐसे कोटेदारों की मनमानी पर अंकुश नहीं लग पा रहा है, जिसका सीधा साधा मतलब यही है कि विभागीय जो अधिकारी हैं, जो उच्च अधिकारी हैं, वो इन मामलों पर संज्ञान नहीं ले रहे हैं या मामला जाने के बाद भी उसको अनसुना अनदेखा कर रहे हैं। बताया जा रहा है दरअसल हाट कुक्ड योजना के अंतर्गत बच्चों को पका पकाया भोजन आंगनबाड़ी केंद्र पर देना है, जिसका खाद्यान्न संबंधित ग्राम पंचायत की चयनित कोटे की दुकान पर सरकार की तरफ से भेजा गया है। गोंदला मऊ की मुख्य सेविकाओं के मुताबिक अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर का जो खाद्यान्न है वो कई महीने पहले कोटेदार उठा चुके हैं। आरोप है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ती जब खाद्यान्न लेने जा रही हैं तो कोटेदार राशन नहीं उठाने की बात कहते हैं। मुख्य सेविका तत्स्या अवस्थी और रजनी सिन्हा के मुताबिक केंद्र रामनाग का खाद्यान्न कोटेदार ने चार माह से दिया ही नहीं है। तो आप देख रहे हैं कैसी कैसी शिकायतें पहुंच रही हैं। चार चार महीनों का राशन कोटेदार दबा करके बैठे हैं और जब आंगनबाड़ी के अलावा सुपरवाइजर भी इस मामले में उनसे कहती हैं तब भी वो राशन नहीं दे रहे हैं। मुख्य सेविकाओं ने संबंधित अधिकारियों को इसकी शिकायत की है। मामला गोंदला मऊ क्षेत्र के कई ग्राम पंचायतों से जुड़ा हुआ है। यहाँ पर अच्छी बात यह है कि आंगनबाड़ी बहनों के फेवर में कम से कम सुपरवाइजर जो है आगे की कार्रवाई के लिए या अग्रिम कार्रवाई के लिए अधिकारियों से शिकायत भी साथ में मिलकर के कर रही हैं। तब भी आप देख रहे हैं कि कोटेदारों पर जो है इस तरह के मामलों में उनके कानों पर जूं तक नहीं रेंग रही। आगे देखते हैं इस मामले पर आखिर विभाग प्रशासन क्या करता है और कब तक इन समस्याओं का समाधान कर पाता है। सरकार चुनाव में व्यस्त है, जिसका एक ये उदाहरण आप देख रहे हैं कि इन समस्याओं की तरफ किसी का भी ध्यान नहीं है, जबकि योगी जी कहते रहते हैं कि इतने लाभार्थियों को ये योजना का लाभ मिल रहा, ये समय पर मिल रहा, जबकि चार चार महीने से तो राशन आंगनबाड़ी को ही रिसीव नहीं हुआ। तो जाहिर सी बात है पिछले चार चार महीनों से उनको मिलने वाली ये खाद्यान्न की सामग्री फिर कैसे मिली होगी? सपने में ही तो मिली होगी, हकीकत में तो उनके हाथ पर चावल का दाना भी चार महीनों से नहीं पहुंचा होगा, क्योंकि चार महीने से कोटेदार ने चावल आंगनबाड़ी को दिया ही नहीं। शिकायतें जा रही हैं फिर भी कोई फर्क नहीं पड़ता। इधर बात करते हैं अगली जानकारी। श्यामा देवी बहन है, ग्राम इनका ब्योहरा है, ब्लॉक इनका पहाड़ी है, जिला इनका चित्रकूट है। इन्होंने लिखा है, मैं आपकी वीडियो रोज सुनती हूँ भैया, तीन माह से हमारा मानदेय नहीं आया है और ना हमारा पंद्रह सौ रुपया आता है। भैया जी हमारी समस्या का समाधान करने की कृपा करें। तो देखो इस मानदेय तो खैर पिछले दो महीनों का सबका बकाया है, तीसरा महीना तो ये अभी चल रहा है। और पंद्रह सौ रुपये को लेकर यही कह सकते हैं कि कई कई बहनों का इकट्ठा भी आ जाता है कुछ महीनों बाद, तो हो सकता है आपके वहाँ पीएलआई ना बन रहा हो, जनरेट हो रहा हो, इकट्ठा कुछ महीनों का वो भेजें। ये पूर्णतया आपके ज़िले के अधिकारियों पर निर्भर है। इस मामले में आप अपने सीडीपीओ डीपीओ से संपर्क करके जानकारी ले सकती हैं, वही आपको इस मामले में आपके अकाउंट से यानी खाते में पंद्रह सौ के मानदेय क्यों जारी हो रहे कि नहीं हो रहे, उस पर वही कुछ अपना जो है साक्ष्य स्वरूप जो चीज़ें हैं वो आपको बता पाएंगे, क्योंकि ये जिम्मेदारी और जानकारियाँ सिर्फ और सिर्फ उनके ही पास हैं। सबनम जी हैं बलरामपुर से, जिन्होंने लिखा, भैया जी नमस्ते, आंगनबाड़ी सबनम खातून बोल रही हूँ, जिला बलरामपुर है, और दत्तगंज है, भैया जी मेरा मानदेय क्यों नहीं आ रहा, बताइए कि बच्चों की फीस जमा करना है और पैसे नहीं है तो क्या करें। तो देखिएगा, मानदेय को लेकर मैंने बहुत बार कहा है, समस्याएं हर बहन के सामने हैं, इन सबके कुछ कुछ के मैसेज हम डेली किसी न किसी वीडियो में शामिल करते हैं, इसीलिए ताकि कोई वीडियो कम से कम वायरल होकर के विभाग तक, प्रशासन तक जाए और वो इन मामलों को देखें कि मानदेय में हो रही देरी के चलते बहनों को कितनी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। लीला बहन बांदा से हैं। बात करें अगर हम बांदा की नरैनी से, जो परियोजना नरैनी पड़ती है बांदा जिले में, वहां पर 15 अप्रैल को एक ये लेटर जारी हुआ है और सभी आंगनबाड़ी बहनें जो नरैनी बांदा से हैं उनके लिए ही ये लेटर जारी किया गया। इसमें लिखा गया है, आप सभी अवगत हैं कि 10 अप्रैल से संचारी रोग नियंत्रण अभियान संचालित है, जिसमें आप सभी को अपने क्षेत्र की आशा के साथ प्रतिदिन गृह भ्रमण किया जाना है, जिस संबंध में आपको 8 अप्रैल को प्रशिक्षण भी दिया जा चुका। परंतु माह अप्रैल के प्रथम चरण के फीडबैक के अनुसार संचारी रोग नियंत्रण अभियान में आंगनबाड़ी कार्यकर्ती के गृह भ्रमण का जो औसत राज्य में पंद्रह परसेंट जो सॉरी पैंसठ परसेंट तथा जनपद बांदा का जो औसत है वो सत्रह परसेंट है। तो आप देखिए जो गृह भ्रमण है उनमें जो औसत है राज्य में वो पैंसठ परसेंट, लेकिन उसमें बांदा का मात्र सत्रह परसेंट तथा ब्लॉक स्तर पर यूनिसेफ बीएमसी के द्वारा दिए जा रहे फीडबैक से यह प्रदर्शित होता है कि आपके द्वारा संचारी रोग नियंत्रण में अभियान में गृह भ्रमण नहीं किया जा रहा। यह स्थिति आपके अपने कर्तव्य के प्रति अनुशासनहीनता को दर्शाती है। अतः आप सभी को पुनः निर्देश किया जाता है कि संचारी रोग नियंत्रण अभियान में अपने सर्वे क्षेत्र का गृह भ्रमण पूर्ण करना सुनिश्चित करें। यदि आपके क्षेत्र का फीडबैक नकारात्मक प्राप्त होता है तो बिना किसी अन्य चेतावनी के आपका माह अप्रैल का मानदेय अवरुद्ध कर दिया जाएगा, जिसकी संपूर्ण जिम्मेदारी आपकी होगी। फिलहाल यहाँ पर बोला तो गया है संचारी रोग नियंत्रण अभियान में बहनें जो है गृह भ्रमण नहीं कर रही हैं और उनका परसेंटेज इनके वहाँ नरैनी में बहुत ही जो है जो खराब है, सत्रह परसेंट बांदा जनपद का देखने को औसत में मिला है। अब कहीं ना कहीं देखने को ये भी मिल रहा है कि अगर इन कामों में लापरवाही बरती जा रही है तो आपका बहनों मानदेय अप्रैल महीने का रोक दिया जाएगा। लेकिन सच्चाई ये कहती है कि अप्रैल के पिछले दो महीने जो कि फरवरी और मार्च का जो मानदेय है वो उनकी मेहनत का पैसा आज भी विभाग ने नहीं पहुंचाया। इस मामले पर भी विभागीय अधिकारियों को थोड़ा ध्यान देना चाहिए। सिर्फ काम ही लेना जो है आ, सही नहीं है, काम के बदले उनको दाम देना भी आपकी जिम्मेदारी है। तो कहीं ना कहीं पिछले दो महीने का मानदेय में हो रही देरी के चलते विभाग अपना मुंह चुप्पी साधे बैठा है और वहीं दूसरी तरफ काम लेने के चक्कर में आप देख रहे हैं कि किस तरीके से लेटर निकाले जाते हैं कि आपका मानदेय रोक दिया जाएगा, जबकि दो दो महीने से मेहनत की चुक जो है कर चुकी बहनें उनको ही उनकी मेहनत का मेहनताना विभाग ने नहीं दिया। और खुद की इन लापरवाहियों पर विभागीय अधिकारी कभी भी कुछ अपने जो है ऊपर इस तरह के काम नहीं करते कि आंगनबाड़ी को दो महीने से मानदेय ना देना, ये जो लापरवाही हो रही है जिसके चलते उच्चाधिकारियों का भी मानदेय रुक जाना चाहिए, बाधित हो जाना चाहिए, तो अपने लिए ऐसे कोई नियम नहीं। जबकि कार्यकर्ता अगर काम में देरी हो तो उनका मानदेय रोक दो, तुरंत लेटर आ जाते हैं। सच्चाई तो यही है जो आपके सामने है। पहले विभाग दो महीने का पैसे का भुगतान करे, उसके बाद मानदेय रोकने को लेकर ऐसे लेटर फिर शोभा देते हैं। कहीं ना कहीं काम जिम्मेदारी भरे हैं, लेकिन बहनें उनको करती भी हैं और बराबर जो कर रही हैं उनको भी उनकी मेहनत का वो मेहनताना दो दो ढाई ढाई महीने हो चुके हैं, अभी तक उनके खातों में नहीं पहुंचा। आखिर इन चीज़ों के लिए कौन जिम्मेदार है? विभाग, सरकार, ना कि आंगनबाड़ी बहनें। और इन लापरवाहियों के का जो है कहीं ना कहीं कोई जो है जवाब विभाग को ही तय करना चाहिए। लीला बहन बांदा से हैं, इनकी बात करें, वहां पर आंगनबाड़ी बहनें, सहायिका बहनें, इनके द्वारा गृह भ्रमण जो, जो है करके मतदाता जागरूकता अभियान चलाने हैं, उसको लेकर के ये चीज़ें आई हैं। सुपरवाइजरों का भी यहाँ पर दे दिया गया है, नरैनी बांदा से पंद्रह अप्रैल, सोलह अप्रैल ऐसे करके नौ मई तक का पूरा इसमें लिख दिया गया है। खैर अलग अलग जो भी वहाँ पर पड़ती होंगी गांव वगैरह, वहाँ का पूरा मामला है। साथ ही मनोज जी हैं प्रयागराज से, इनका कुछ कहना। भैया जी गुड इवनिंग। भैया जी आज पंद्रह तारीख को बैंक गई थी, फरवरी माह का केवल और केवल पैंतालीस सौ रुपये आए हैं और राज्य सरकार के जो है कार्य पीएलआई मार्च महीने के कुछ भी नहीं आए हैं, यानी मानदेय को लेकर इनकी भी समस्याएं हैं। किरण बहन देवरिया से, इनका कहना है जिला देवरिया है और प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा कराना जरूरी है। सीडीपीओ का कहना है कि दो दिन के अंदर करा लो, जो नहीं कराएंगे उनकी लिस्ट निकाल कर चिट्ठी जारी कर दी जाएगी। और बैंक वाले बोल रहे हैं कि रसीद नहीं है, पासबुक ही पूरक है, और यानी प्रूफ शायद लिखना चाहती हूँ, लिख दिया उन्होंने गलत, तो यहाँ पर वही ये सब बातें लिखी गई हैं। खैर यहाँ पर और क्या करे भाई, कुछ समझ नहीं आ रहा। देखो विभाग बेशक लेटर निकाले और उसमें लिख दे कि ये फलाने काम स्वेच्छा से करने हैं, लेकिन उन स्वेच्छा को अधिकारी दरकिनार कर देते हैं और उन्हीं कामों को फिर वो जबरन कराते हैं। खैर यहाँ पर ये सब मामला आपको हम पहले भी डिस्कस करके बता चुके हैं, तो जिनको कराना है उनको करवाना पड़ेगा। किरण जी गोरखपुर से हैं, आंगनबाड़ी शिक्षा साप्ताहिक समय सारणी को लेकर के उन्होंने अप्रैल महीने के विषय को लेकर, जो कि मैं और मेरा परिवार रहेगा, इस महीने होने वाली जो साप्ताहिक समय सारणी है शिक्षा से रिलेटेड, वो कुछ इस तरह से है। सोमवार को गोल आकार से परिचय और मोती से माला, मंगलवार को अक्षर की आवाज़ पहचानना माँ वाले और खड़ी रेखा पर चलना और खेलना, बुधवार को मेरा पंख अक्षर की आवाज़ पहचानना का वाले, गुरुवार को त्रिकोण आकार की पहचान और चलो सजाएं फूल, ये सब चीज़ें गतिविधियां करानी। शुक्रवार को चलें हम आगे पीछे और का अक्षर वाले जो गाना है वो सब। शनिवार को रंगों को छांटो और बताओ और आओ नाचें था था थाई, इस तरह से ये सब गतिविधियां होनी है। पूरी आ, पूरी की गई दैनिक गतिविधियों को टिक करके समय सारणी को समूह पर शेयर करें। इस तरह से बहनों को वहां पर ये बोला गया है। मंजुला बहन मुजफ्फरनगर से अगर इनकी बात करें तो यहाँ पर प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, इसके तहत सभी कार्यकर्ता सहायिकाएं आच्छादित होनी है, जिसको लेकर के यहाँ पर सब जानकारियाँ लेकर के उनके वहाँ पर भेजी गई हैं। तो इसमें दोनों तरह के बीमा, उसमें कटने वाली राशि, वो सब ऑल इंडिया पर कई कई बार बताया गया है। साथ ही साथ बताना चाहेंगे, इसमें लिखा है अगर 22 अप्रैल तक आप सभी सूचना नहीं दे पाते हैं तो आपके खाते में चार सौ छप्पन रुपया सरकार नहीं दे पाएगी और आप बीमा के लाभ से वंचित हो जाएंगे। ये कुछ बातें यहाँ पर लिखी गई हैं। आ, लिखा गया है चार सौ छत्तीस रुपये और बीस रुपये आपके खाते में वापस भेज दिए जाएंगे। आपको अपने मानदेय वाले बैंक के साथ एक सहमति पत्र भरना है। इस कार्य को हर हालात में आपको 22 अप्रैल तक पूरा कर उसी दिन आपकी परियो, अपनी परियोजना में सूचना देना है। तो कुछ इस तरह से यहाँ पर लिख दिया गया कि खाते में इतना भेज दिया जाएगा, जबकि खाते से पैसे कटते हैं ना कि खातों में आते हैं। इस योजना के थ्रू बहनों का जो भी हो रहा है प्रीमियम अदा हो रहा है, दो बीमा योजना और एक पेंशन योजना, उन सब में पैसे जाते हैं तो उसको लेकर के जो है प्रीमियम भरना पड़ता है और जितना आप भरती हैं उतना गवर्नमेंट भी पे करती है, ऐसा लिखित में चीज़ों में है। उमा जी कानपुर देहात से हैं, जिन्होंने अपने वहां से एक ये फोटो भेजी थी। और आगे ले चलें तो ये माया कौशाम्बी से हैं, वहां से कुछ तस्वीरें। बेला भारती जौनपुर से, उनके वहां से कुछ तस्वीरें आई हैं, काफ़ी कुछ खिलौने वगैरह उनके वहां पर मिले हैं। लर्निंग कॉर्नर जो बनने थे चार, उसी से रिलेटेड ये सामग्री उनको वहां पर रिसीव कराई गई। वर्नो जी हैं गाजीपुर से, जिनके वहां से एक ये फोटो है, और सविता सहारनपुर से, इनके वहां से भी फोटो है। सुधा सिद्धार्थनगर से, वहां से भी एक फोटो है। सूरजकली रायबरेली से राशन वितरण का फोटो है। और जयप्रकाश जी हैं, मानदेय को लेकर के उन्होंने लिखा था, मेरी वाइफ संध्या देवी, इनकी तबीयत खराब है पैसे के कारण, जो है यहाँ पर लिखा डॉक्टर से दिखा नहीं पा रहे हैं देवरिया से। तो देखिए इस तरह से समस्याएं बहुत लोगों की हैं और बहुत लोगों के मैसेज मुझे ऐसे ही देखने को डेली मिलते हैं। कौशल्या आजमगढ़ से उन्होंने अपने वहां से फोटो भेजी थी। मिथिलेश मुरादाबाद से हैं, मतदाता जागरूकता रैलियां निकाली जा रही। माया कौशाम्बी से हैं, बच्चों से रिलेटेड फोटो है। रानी गाजीपुर से, उनके वहां से भी एक फोटो है। सुधा सिद्धार्थनगर से एक और फोटो था। गायत्री आजमगढ़ से थी, एक और इनका फोटो था। आज के इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं।